Officer, people who are on field actually. Is there
जय हिंद साथियों, मैं आपका साथी भूतपूर्व सैनिक मनोज सिंह एक बार फिर हैशटैग no agniveer टॉपिक के साथ मैं आगे बढ़ रहा हूं। हमारा सीडीएस रैंक यानी कि तीनों सेनाओं का जो सबसे बड़ा प्रमुख रैंक होता है chief of defence staff, यानी कि जिसके अंदर में army, एयरफोर्स और नेवी आती है। जब पहली बार ये रैंक बना था और पहली बार सीडीएस बने थे हमारे बिपिन रावत साहब, जो पहले army के chief of the army staff थे। हालांकि उनका चयन जो chief of the army staff का था वो भी कहीं ना कहीं संदेह के दायरे में था, क्योंकि उनसे सीनियर एक और थे, उनको नेग्लेक्ट करके इनको आगे chief of the army staff बना दिया गया और तरह तरह के टर्म्स एंड कंडीशन बताई गई। जब तक आज तक ये होता था कि जो सीनियर होता था लेफ्टिनेंट जनरल में उसी को ही chief of the army staff बनाया जाता था। तो हमें लगा ये इन्फेंट्री के हैं और इनका नॉलेज घाटी, काउंटर इंसर्जेंसी, हाइटीट्यूड एरिया बहुत ज्यादा है और ये सेना के लिए बहुत अच्छा काम करेंगे। अच्छा काम इन्होंने ये कर दिया कि जैसे इनको फायदा मिला chief of the army staff का, वैसे ही इनको फायदा मिल गया chief of defence staff का। यानी कि इंडिया के पहले व्यक्ति थे हमारे जो पहले सबसे पहले सीडीएस यही थे। तब भी हम बहुत खुश हुए थे, सोचा था कि सेना के में बहुत सुधार होगा और ऐसा बताया गया था कि तीनों सेनाओं को एक छत्र यानी कि एक साथ करने का कुछ प्लानिंग है, जिससे कि तीनों सेनाओं का और उसमें बेनिफिट होगा, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो, चाहे युद्ध की टेक्नोलॉजी हो, चाहे डिजिटल टेक्नोलॉजी हो या और भी कोई सुधार हो, उसमें बदलाव का दौर आएगा। लेकिन आया क्या, निकल के आया बाहर टूर ऑफ ड्यूटी, जिसको कि अभी आप अग्निपथ स्कीम और जो उसमें भर्ती हो जाता है उसको आप अग्निवीर के नाम से आप जानते हैं। कभी आप लोगों ने सोचा भी नहीं होगा कि आप soldier GD, soldier technical, soldier clerk, SKT, इतने महत्वपूर्ण ट्रेड soldier Gd जिसको इंडियन army की रीढ़ की हड्डी बोला जाता है, वैसा ट्रेड अग्निवीर के अंदर में आ जाएगा। army का डॉक्यूमेंटेशन सिर्फ एक डॉक्यूमेंट न होकर कितना बड़ा सिक्योरिटी का डॉक्यूमेंट है, वो एक चार साल वाले बंदे अग्निवीर के हाथ में आ जाएगा। यह देश की सुरक्षा के साथ में बहुत बड़ा खिलवाड़ है, ऐसा हम नहीं, ऐसा हमारे सेना के जो बड़े-बड़े अधिकारी हैं वो बयान दे चुके हैं। सेना के आपने देखा होगा परमवीर चक्र विजेता कैप्टन भाना सिंह साहब हो, कैप्टन योगेंद्र साहब हो, सबने बयान दिया कि जल्दबाजी में उठाया गया कदम है। अगर बजट कहीं पर बचाना था तो दस तरीके और थे बजट बचाया जा सकता, लेकिन बजट के नाम पे सेना के साथ में खिलवाड़ नहीं किया जाना चाहिए था। एक वजह तो हो गई ये बिपिन रावत साहब अग्निपथ योजना उन्होंने प्रपोजल सब ड्राफ्ट तैयार कर दिया, हालांकि उनकी दुर्घटना में मृत्यु होगी।
उसी के साथ में उनकी दूसरी जो और कैंची चलने वाली थी वो सेना के पेंशन पे चलने वाली थी, जहां की सेना को पूरी पेंशन उसी को मिलेगी जिसकी 35 साल की सर्विस होती है। इस रेंज में सिर्फ हमारे एसएम साहब आ रहे थे, यानी कि एक बंदे को, और एक यूनिट की स्ट्रेंथ आपको पता ही होगा 772 प्लस होती है। तो आप सोचिए 772 में से सिर्फ एक बंदा, मतलब जो उनके क्राइटेरिया में आता है 35 ईयर्स की, वो जाता, बाकी सब ऐसे आते परसेंटेज के आधार पर पेंशन बनती। लेकिन उन्हीं के साथ में ये भी ठंडे बस्ते में भी चला गया। हालांकि मुझे भरोसा नहीं है कि इस पे आगे विचार चल के ना हो। अब आए दूसरे सीडीएस, जिनको कि अभी आप हमारे सीडीएस अनिल चौहान के नाम से जानते हैं। ये भी अपने आप में एक मिस्ट्री मैन है कि लेफ्टिनेंट जनरल को तीनों सेनाओं का प्रमुख बना दिया गया। हालांकि आप बोलेंगे कि कोई बात नहीं, योग्यता है। भाई साहब, योग्यता सेना का जो सर्वोच्च होता है वो अपने आप में कितना बड़ा योग्य होता है, तभी वो सर्वोच्च बनता है। उनसे बड़ी योग्यता क्या हो सकती है। और आपने देखा होगा कि जब हमारे बिपिन रावत साहब का आकस्मिक देहांत हो गया था, तब कार्यवाहक जो सीडीएस बने थे वो बने थे हमारे chief of the army staff, क्योंकि तीनों सेनाओं में एयरफोर्स, नेवी और army में वही सीनियर थे, उनको ऑप्शनिंग सीडीएस बनाया गया, यानी कि काम वही संभाल रहे थे। और पूरी की पूरी आशा और अपेक्षा थी कि वही अगले सीडीएस बनने जा रहे हैं। और कमाल की बात देखिए, उनको रिटायरमेंट होने दिया, वो आउट, उनके आउट होते 2 महीने के बाद में अग्निवीर योजना लागू कर दी गई। और उसके बाद में कुछ टाइम के बाद में सीडीएस सेना के एक रिटायरमेंट लेफ्टिनेंट जनरल को सीडीएस बना दिया गया, जिनको कि आप अभी लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान साहब के नाम से जानते हैं। अब वो तीनों सेनाओं के सर्वोच्च है। सोचा था ये कुछ अलग करेंगे, लेकिन ये अग्निवीर योजना की तारीफ गिना रहे हैं। साफ साफ पता चल रहा है कि ये शब्द उनके नहीं है, ये सर के शब्द जो है उनके द्वारा बुलवाए जा रहे हैं हमारी सरकार के द्वारा। सुनिए अग्निवीर को लेके क्या कहते हैं।
स्टाफ जनरल अनिल चौहान ने अग्निवीर योजना की आलोचना को खारिज किया। उन्होंने कहा कि इसका विरोध जो है वो सेना के बाहर ही हो रहा है, जबकि सेना में चाहे कमांडिंग ऑफिसर्स हो वो खुश हैं, जो अग्निवीर हैं वो खुश हैं, और ये योजना सेना को मजबूत करेगी। सुनिए।
Himalayas are no longer an impediment, uh, because you have missiles, you have aircrafts, and then of course we've been able to breach it by advancing mobility options, uh, in Himalayas. So to some extent, uh, uh, the impregnability of Himalayas, if I would say, has diminished slightly for us. But then, of course, we also have a geographical advantage, uh, because of our, uh, peninsular shape, which juts out into the Indian Ocean, flanked by two island territories, which gives us a lot of strategic depth. And, uh, the access to Indian Ocean region is very, very restricted, and we enjoy a predominant position. So I think we need to balance out between our continental challenges and maritime challenges.
So, uh, if there is a problem in the Himalayas, the solution lies in the Indian Ocean.
Uh, I won't put it across like that. You know, uh, if uh, our immediate challenges and problems, of course, are land-centric. Uh, that's because of uh, unsettled borders and problems with Pakistan. But if, if a nation we have to grow, actually, uh, we may be part of this Asian landmass, but actually we can't travel through this Asian landmass. You know, we can't travel because China continues to occupy Tibet, and then we have a problem with the Pakistanis on the western side. If you look east, Myanmar is, you know, embroiled in kind of.
Since you, uh, that, that would mean uh, we would need soldiers uh, to protect our borders or achieve our aims. Of late, there has been tremendous criticism, General, of the Agniveers. Uh, you know, where, where some people argue, uh, some have argued that they are not as capable or will not be as capable as long-term soldiers. Um, and by the time they're trained, vis-a-vis deployment at the LAC, they'll be, you know, perhaps they'll not as good as the Chinese soldiers. That is being argued. Where do you stand? Because you train soldiers, you guide soldiers, you use soldiers in combat. Where do you stand on Agniveers?
Uh, again, I think uh, means that's a view which uh, I have also read, you know, against Agniveer. Who is going to use these Agniveers? It's a commanding officer. People who are on field, actually. Is there any, uh, you know, dissonance among them? No. See, these guys are quite happy because ultimately a commanding officer who is at the cutting edge of combat, he gets to choose what kind of people he wants actually in his unit. What could be better than that? So people who are going to use this, the Agniveers have no problem. The people who are going to use or work with these Agniveers, who will be part of the team to fight a war or a combat situation or operationally get deployed, they have no issues. The larger issues are from outside actually. Some of them are from our own veterans actually. So I won't talk about others, veterans, because you know, times have changed, but you know, sometimes uh, you get stagnated and you think about a particular thing. So I think uh, you have to have a fresh kind of a look. This is a very transformative uh, kind of a scheme. And uh, this is uh, not only for the armed forces, but it's going to strengthen the nation actually, I presume, in times to come. And that's the way I look at it. And uh, it's working out well. Uh, we've had no issues till now. Two, two batches are already there on training. Uh, the first batch, uh, means uh, in 27 actually, probably would come out. And there's a lot of time uh, for us to you know, look at if there are any shortcomings in this scheme. Uh, but as of now, I think uh, people who are using this have uh, means taken a feedback from the soldiers who are there as Agniveers. Uh, we've taken up a feedback from the commanding officers who find them absolutely fine. So I don't think there's a problem on those two accounts.
तो क्या आप इनके बयान से आप सहमत हैं? अगर आप सहमत हैं तो कमेंट्स में जरूर बताएं। उसके बाद दो हमारे रक्षा विशेषज्ञ हैं, सुनिए, ये भी सेना के, मेरे को लग रहा है ये भी सरकार में मतलब इनको भी कुछ बेनिफिट मिल रहा होगा शायद, इसलिए अग्निवीर योजना की तारीफ कर रहे हैं। इनके भी बयान सुन लीजिए आप।
बड़ा बयान chief of defence staff का, जब सेना को प्रॉब्लम नहीं, कमांडिंग ऑफिसर को प्रॉब्लम नहीं, अग्निवीरों को प्रॉब्लम नहीं, ये बदल के रख देगी देश की सुरक्षा को, ये कहना है सीडीएस का। जनरल संजय कुलकर्णी पूर्व डीजी इन्फेंट्री हमारे साथ जुड़ रहे हैं, मेजर जनरल अश्विनी सिवाच हमारे साथ जुड़ रहे हैं। जनरल कुलकर्णी, आप डीजी इन्फेंट्री रह चुके हैं, ये बताइए क्या agniveer scheme पर जो सीडीएस ने कहा आप उससे इत्तेफाक रखते हैं, या जैसा कुछ वेटरन्स या राहुल गांधी ने कहा था हमारी सेना की मजबूती कम होगी?
गौरव, मैं सीडीएस के साथ सहमत हूं, इसलिए नहीं क्योंकि वो सीडीएस है वो कह रहे हैं, मैं जमीन पर गया हूं, मैंने उनका बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग देखा, उनका एडवांस मिलिट्री ट्रेनिंग देखा, उनका ऑन द जॉब ट्रेनिंग देखा, और जमीन के ऊपर मैं बटालियन में जा करके देख करके आया हूँ, ज्यादा देर पहले नहीं, सिर्फ अबाउट एक महीना पहले, और दो बैचेस इनके आए हैं और अरुणाचल में भी देख करके आया। तो मेरे को लगता है जिस प्रकार से मैंने उनसे बातचीत की और जिस प्रकार से उनका मैंने भरोसा देखा और जो जोश और जज्बा देखा, जुनून देखा, और और मुझे लगता है ये उनका ये जो कहना है कि बाहर बातचीत ज्यादा हो रही है, कमांडिंग ऑफिसर जिन्होंने उनको एम्प्लॉय करना है, कमांडिंग ऑफिसर्स, कंपनी कमांडर जहाँ पे वो कह रहे हैं बहुत खुश है, और जो जज्बा और जुनून और जोश जो मेरे को देखने को मिला, मुझे लगता है वाकई काबिल तारीफ।
जी ठीक,
और ये कहना कि जिस प्रकार के आप कह रहे हैं।
तो ये जोश, जुनून और जज्बा काबिल तारीफ है। जनरल सिवाच, क्या आप इस बात से सहमत हैं कि agniveer scheme से सेना की तैयारी 19 नहीं 20 या 21 रहेगी, जैसा सेना के कमांडिंग ऑफिसर्स का मानना है?
हाँ बिल्कुल गौरव, इसमें कोई शक नहीं। दो तीन चीजों के लिए जिसके लिए agniveer scheme लाई गई थी उसके लिए सक्सेस है, क्योंकि एक तो एज प्रोफाइल जवानों का कम हो जाएगा, यंग रहेंगे। पहले अगर आप कारगिल की लड़ाई में देखें जहां सुब्रमण्यम कमेटी था, 25-26 के करीब होगी, यंग हैं, उसके बाद बहुत ज्यादा ट्रेन है, एजुकेटेड हैं, टेक्निकली क्वालिफाइड हैं। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो हम पैसा बचा पाएंगे, क्योंकि 25% को रिटेन करके 75% बाहर जाएंगे तो उससे जो पैसा बचेगा उससे मॉडर्नाइजेशन हो जाएगा फौज का। क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि पे एंड अलाउंस जो रेवेन्यू फंड है वो 80% है और कैपिटल आपको 20% ही रह जाता है जो मॉडर्नाइजेशन का। मगर गौरव मेरा दो पॉइंट है, मैं हर चीज से सहमत हूं, पर मैं दो बात मैं अभी भी कहता हूं, इसको पायलट प्रोजेक्ट समझना चाहिए। अगर अगले 3-4 साल में हम कोई कमी पेशी देखते हैं तो हमें उसके अंदर बदलाव करने में कोई हिचकिचाना नहीं चाहिए।
ठीक,
जैसे मैं बताऊंगा एग्जाम्पल के तौर पे कि अगर 4 साल के दौरान अग्निवीर अगर शहीद हो जाता है लाइन ऑफ कंट्रोल पे या लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे, उसको उतना ही मिलना चाहिए जितना एक रेगुलर सोल्जर को मिलता है।
करेक्ट।
ये बात मान के चलो, इसका बड़ा इंपैक्ट होता है। दूसरी बात मैं ये कहूंगा कि जो अभी मैं, मैं ये मानता हूं कि जब 25% हम लेंगे तो सबसे अच्छे जवान हमारे पास आएंगे, और रिजर्विस्ट की भी प्रॉब्लम ही पड़ेगी। लड़ाई के दौरान हम 25 से 50% करके रिजर्विस्ट भी पैदा कर सकते हैं।
बड़ी बात। जनरल कुलकर्णी, चलते चलते यह भी मैं जानना चाहूंगा आपसे कि क्या चीन की सेना के मुकाबले या पाकिस्तान की सेना के मुकाबले हमारी ट्रेनिंग या टैक्टिक्स या डिप्लॉयमेंट में अनुभव की कमी सरहदों पर नजर आएगी अग्निवीरों से?
मगर मेरा, आ, मे,
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं गौरव, मैं बता सकता हूँ चार साल का अगर पुराना सिपाही देखे और अभी इनको हम देखें तो उसमें तब्दीली कोई नहीं है। जबकि मैं देखता हूँ कि सॉफ्टवेयर स्किल्स जो है और फायरिंग की जो स्टैंडर्ड्स हैं इन अग्निवीरों में बनिस्बत बहुत अच्छा है। और दूसरी बात, जहां तक अलाउंसेस हैं, इनको वही अलाउंसेस मिल रहे हैं हाई ऑल्टीट्यूड में या एलएसी के ऊपर या एलओसी के ऊपर जो नॉर्मल जवानों को मिल रहे हैं। तो अलाउंसेस दोनों के बराबर हैं। जो अग्निवीर का जो कॉन्ट्रैक्चुअल पेमेंट है उसके अलावा अलाउंसेस है, तो उसमें कोई तब्दीली नहीं आ रही है। जहां तक जैसे आपने पूछा एलएसी के ऊपर देखा मैंने उनको, एलओसी के ऊपर देखा मैंने, बिल्कुल भी कोई फर्क नहीं। नॉर्मल भी जब अपने जवान आते हैं द-, दस हफ्ते का बेसिक ट्रेनिंग करते हैं, चौदह हफ्ते का एडवांस करते हैं, उसके बाद ऑन द जॉब ट्रेनिंग करते हैं सात हफ्ते का, ये सॉफ्टवेयर स्किल्स करते हैं, बिल्कुल है। और सिमुलेटर्स और इस तरह के, अ, आले जब आए हैं उसके बाद मुझे नहीं लगता है किसी में, में कि किसी प्रकार की कोई कमी देखी। चार साल है जिसमें जैसे सिवाय साहब कह रहे पच्चीस प्रतिशत हो सकता है, बाद में थोड़ी देर के बाद ये पचास प्रतिशत किया जाए रिव्यू करने के बाद कि किस तरीके से, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी खामी पेशी नहीं है।
ठीक
जहां तक कमांडिंग ऑफिसर्स का सवाल है, मोर देन हैप्पी, यस, मेहनत उन्हें करनी पड़ती है यकीन करने के लिए कि।
ठीक।
आप लोगों ने देख ही लिया होगा, आप लोगों की राय क्या है कमेंट्स में जरूर बताना। और आप लोगों को होली की शुभकामनाएं, भगवान आपको उन्नति दे, होलियों को कलर की तरह आपकी लाइफ भी बिल्कुल कलरफुल हो। और जो हमारे नेताओं के दिमाग में जो गंदगी है, कल वो होलिका दहन में, वो आज होलिका दहन है उसमें जल जाए और उनकी वो भी सद्बुद्धि दे भगवान, ताकि वो अग्निपथ योजना को खत्म करके जो हमारी पुरानी सेना भर्ती प्रक्रिया है वही बाल बहाल करें। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए exarmy soldier को डिफेंस की सबसे सटीक और सबसे आसान भाषा में जानकारी के लिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्द मिले।